छप्पन इंच का सीना है का क्या मतलब है? और वो जो अक्यूज्ड है BRIJ BHUSHAN शरण, वो कोई मामूली आदमी नहीं है। उसके ऊपर बाबरी मस्जिद के डेमोलिशन में भी केस है, उसके ऊपर दाऊद इब्राहिम के जो एड्स हैं उनके उनको सपोर्ट करने का एड है।
तो MODI जी जो कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो बेटी बचाओ तो हमको दिख नहीं रहा है। MODI जी झूठ बोलते हैं। MODI जी ने उन्नाव के समय अपने मंत्री को बचाया, अपने नेता को बचाया। नेशनल टेलीविजन MODI जी का खरीदा हुआ है, ADANI का खरीदा हुआ है।
कि उनको इस तरीके से मेंटली टॉर्चर और हैरेस कर दिया था कि वो सुसाइड का सोच रही थी। ये कंप्लेन करने जा रही हैं, जो रेसलर्स कंप्लेन करने जा रही हैं, उनसे कह रहा है कि तुम साबित करो कि तुम झूठ क्यों नहीं बोल रही हो। कि उनके परिवारों को ये बोला जा रहा है कि अच्छा तुम तो इस रास्ते से जाते हो, तुमको उड़ा देंगे, तुम्हारे परिवार वालों को ख़त्म कर देंगे।
नमस्कार, मैं शिखा सिंह अभी दिल्ली के जंतर मंतर पे मौजूद हूँ और आप देख रहे हैं JANHit AWAZ. यहाँ पे लगातार लगातार चार पाँच दिनों से जो हैं पहलवान, महिला पहलवान यहाँ पे धरने पर हैं और आज से एक महीने पहले भी धरने पे थी, फिर वो लोग कहीं गायब हो गए। कुछ लोग सवाल उठा रहे हैं कि वो लोग कहाँ चले गए थे, अचानक से ऐसा क्या हो गया जो बीच में धरना बंद हो गया था। लेकिन आप लोगों के लिए बता दें कि उन लोगों को आश्वासन दिया गया था कि हम दो तीन महीने में इस पर कुछ करेंगे, लेकिन कुछ ना करने के बा, बाद फिर ये लोग आगे दोबारा से धरने पे हैं। और आप लोग को ये भी बता दें कि रात में ये लोग यहीं पे सोते हैं, यहीं पे लगातार रह रहे हैं। तो मेरे साथ हैं सुचिता मैडम, इनसे बात करेंगे कि क्या देश की जो भविष्य है, देश को जो एक अलग पहचान देती है, वो आज धरने पर है, इस पर आप क्या कहेंगे?
देखिए, मैंने देश को पहचान दिए हैं क्योंकि उन्होंने अपना संघर्ष लड़ा, मेहनत किया। एक चीज़ तो है ना, महिलाएं हैं तो महिलाओं का क्या स्थिति है देश में, ये एक तरीके से यहाँ पे प्रदर्शित हो रहा है कि जो सबसे एक तरह उस उस तबके से आने वाली महिलाएं जो जो जिनको पूरा देश जानता है, जो मेडल लाई हैं, उनके साथ अगर ये बर्ताव हो सकता है, मतलब पावरफुल पुरुष, ताकतवर पुरुष जिनके हाथ में आपका ज़िंदगी है, आपका नौकरी है, आपका करियर है, वो आपके साथ यौन उत्पीड़न करेंगे और पूरा सरकारी व्यवस्था उस ताकतवर पुरुष को बचाने के लिए इस्तेमाल होगा। तो MODI जी जो कहते हैं बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, तो बेटी बचाओ तो हमको दिख नहीं रहा है, हमको दिख रहा है यौन उत्पीड़क बचाओ, बलात्कारी बचाओ, ये हमको दिख रहा है। हम उन्नाव देखें अगर, हम हाथरस देखें, हम ये देखें, इतने दिनों से ये प्रोटेस्ट चल रही है, इससे पहले भी ये प्रोटेस्ट कर चुके हैं। MODI जी ने उस समय आश्वासन दिया, सुप्रीम कोर्ट सुप्रीम कोर्ट कह रहा है एफ I R दर्ज करो। एक सिंपल एफ I R दर्ज नहीं हो सकता। अगर मिडल ईस्ट का ये हालत है तो हमारा आपका हालत सोचिए, आम महिलाओं का हालत सोचिए क्या होगा।
नहीं, आपने कहा कि ताकतवर पुरुष, ताकतवर पुरुष की क्या परिभाषा है मैडम?
देखिए, पुरुष ऐसे ही समाज में महिलाओं से ज़्यादा ताकतवर भूमिका में रहते हैं, परिवार के अंदर, समाज के अंदर, सड़कों पे, सब जगह। लेकिन वो पुरुष जब आ, ऐसे पोजीशंस पे वो बैठते हैं, यौन सत्ता का मतलब आप रूलिंग पार्टी के मेंबर ऑफ PARLIAMENT है, आप रेसलिंग फेडरेशन ऑफ INDIA के चेयरपर्सन हैं और आप अपना ताकत इस्तेमाल करते हुए महिलाओं के साथ यौन उत्पीड़न करते हैं, क्योंकि आपको पता है कि MODI जी आपके पक्ष में खड़े होंगे, क्योंकि आपको पता है कि दिल्ली पुलिस आपके ऊपर कुछ नहीं करेगा।
कह सकते हैं सत्ता का पावर। आपने
ये बात है।
मैं आपको कुछ याद दिला रही हूँ, नुपुर शर्मा के बारे में आपने सुना होगा। नुपुर शर्मा ने कुछ ऐसे ही सांप्रदायिक चीज़ों के बारे में बोला था आज से एक साल पहले, लेकिन उनको फिर निष्कासित कर दिया गया दो तीन सालों के लिए।
नहीं, देखिए, नूपुर शर्मा का मसला महिलाओं के मसले से जुड़ा हुआ नहीं है।
लेकिन नहीं मैम, पहले आगे का सवाल तो सुनिए।
नहीं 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 तो ये गलत गलत एग्जाम्पल है ना।
बीजेपी के ये भी कार्यकर्ता है, नहीं एग्जाम्पल नहीं, ये भी बीजेपी नेता है, सांसद है बीजेपी के, ये जो BRIJBHUSHAN शरण, तो इनको क्यों नहीं निकाला जा रहा है?
नहीं, ये बीजेपी के कार्यकर्ता नहीं है। आपके ना ना कौन वो BRIJ BHUSHAN? हाँ हाँ हाँ
कहीं ना कहीं इनसे डरती है, आपको ऐसा लग रहा है? क्योंकि जब जैसा ही नुपुर शर्मा की
देखिए, नूपुर शर्मा को भी निकालना चाहिए था और नूपुर शर्मा कोई महिलाओं के पक्ष में कुछ बोल नहीं रही थी।
जी जी महिलाओं की बात नहीं है, यहाँ पे बात है कि डरने की।
हाँ, तो
ऐसा BRIJBHUSHAN शरण में क्या है जो बीजेपी सरकार डर रही है, उसको निकाल नहीं रही है?
क्योंकि बीजेपी महिला विरोधी एक ताकत है, वो समाज में ऐसा एक व्यवस्था बनाए रखना चाहती हैं जहाँ पे महिलाएं अपने अपने अपना तय करके अपना ज़िंदगी ना बिताए, अपने हिसाब से अपना ज़िंदगी ना बिताए। वो समाज में उनका जो आ, सम्मान है, आज़ादी या जो एकता का मतलब जो समान सम्मान है, उसको उसको वो हासिल ना करे और ख़ास करके वो चुप रहे।
लेकिन MODI जी बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का नारा लगाते हैं और लगातार महिलाओं के सम्मान की बात कहते हैं।
वो
और
MODI जी झूठ बोलते हैं। MODI जी ने उन्नाव के समय अपने मंत्री को बचाया, अपने नेता को बचाया। इस समय MODI जी कोई कार्रवाई नहीं कर रहे हैं। MODI जी के राज में दो हज़ार चौदह के बाद से अब तक महिलाओं का लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन में जो रेट है वो घटा है। पूरे दुनिया भर में महिलाएं निकल रही हैं नौकरी करने, अपना ज़िंदगी जीने। हिंदुस्तान ऐसा एक देश है और ऐसे एक दो देश और मिलेंगे, अफगानिस्तान मिल जाएगा जहाँ पे कौन अभी इस समय है हम लोग को पता है, तालिबान है अफगानिस्तान में, महिलाओं को निकलने नहीं दे रहा है। MODI जी के राज में महिलाओं का वो स्थिति है। दो हज़ार चौदह से दो हज़ार तेईस का अगर आंकड़ा देखें देखें तो लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट, मतलब बाहर निकल के नौकरी ढूंढना, ये रेट, इसमें महिलाओं के संख्या में घटोतरी आई है।
लेकिन आप शायद गलत बोल रही हैं, क्योंकि अभी यूपी बोर्ड का रिजल्ट निकला, उसमें महिलाएं सबसे ज़्यादा ही काम कर, बच्चियां जो है इलेवन ट्वेल्थ की सबसे ज़्यादा।
मैं गलत नहीं बोल रहा हूँ, मैंने लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट के बारे में बात कर रहा हूँ।
जी, लेकिन जो रामराज्य है,
लेबर फोर्स पार्टिसिपेशन रेट का मतलब है कि आप निकल के जब अपने लिए नौकरी ढूंढते हैं उसका जो रेट है, वो रेट में महिलाओं महिलाएं शिक्षित हो रही हैं, पढ़ रही हैं, लेकिन बाहर ढूंढ के नौकरी नौकरी बाहर निकल के नौकरी ढूंढने का जो रेट है, उसका जो संख्या है, उस संख्या में महिलाओं के मसले में रिडक्शन हुआ है, घटोतरी हुई है दो हज़ार चौदह से लेके अभी तक। बात को आप समझ रहे हैं? समझ लीजिए, आपने कुछ पढ़ा होगा ना, ग्रेजुएशन पढ़ा होगा, ग्रेजुएशन के बाद आप नौकरी ढूंढेंगी ना, तो जितनी महिलाएं नौकरी ढूंढने निकल रही हैं इस समय, दो हज़ार चौदह से पहले जितना संख्या था, दो हज़ार चौदह से लेके अभी तक वो संख्या घटा है।
टीवी मीडिया में आप देखती होंगी, टीवी में, टेलीविज़न में, अखबारों में कि जब से MODI सरकार आई तब से महिलाएं सुरक्षित हैं। नेशनल टेलीविज़न वाले यही चलाते रहते हैं।
नेशनल टेलीविज़न MODI जी का खरीदा हुआ है, ADANI का खरीदा हुआ है, अंबानी का खरीदा हुआ है, इनके पैसे से चलता है। ADANI चोरी करता है, ADANI एस बी आई और एल आई सी लूट लेता है, किसी मीडिया चैनल में कोई नहीं दिखाया जाता। नेशनल सारा मीडिया बी जे पी के पॉकेट में है, बी जे पी के चहीते कॉरपोरेट्स के पैसे से चलती है, हिंदू मुसलमान करवाती है, सांप्रदायिक नफरत भड़काती है, आम जनता के मुद्दे को, महिलाओं के मुद्दे को, गरीबों के मुद्दे को नहीं दिखाते। आप इनसे भी थोड़ा बात कीजिए। ये नेहा है, ये आयसा की दिल्ली स्टेट सेक्रेटरी है।
जी जी मैं जानती हूँ इनको। नेहा, आप लगातार यहाँ पे छात्रों को लेके आप लगातार आती रही हैं, छात्रों के मुद्दों को लेके, लेकिन क्या लगता है कि जिस तरह से राम राज की बात की जाती है यू पी में, उत्तर प्रदेश में कहा जाता है अतीक अहमद जैसे अपराधियों को मार गिराया, राम राज आ रहा है, महिलाएं सुरक्षित है, इस पे आप क्या कहना चाहेंगे?
अगर महिलाएं इतनी सुरक्षित होती तो इस देश की शायद सबसे ज़्यादा टॉल फिगर्स, विमेन फिगर्स, जिस पे शायद एक बहुत बड़ा सेक्शन ऑफ विमेन इंस्पिरेशन जिनको कंसिडर करते हैं, उनको सिर्फ अपना बात, सिर्फ एफ I R दर्ज करवाने के लिए यहाँ पे नहीं बैठना पड़ता। पिछले तीन रात से वो फुटपाथ पे सो रही हैं। इतनी पावरफुल महिलाएं अपना पूरा जवानी, अपना पूरा ज़िंदगी मैट को दी हैं वो, ताकि इंडियन रेसलिंग वो बन सके जो वो है। और आज उनको यहाँ पे आके ये प्रोटेस्ट करना पड़ रहा है कि हमारी बात सुनी जाए। इनमें से एक साथी हैं विनेश फोगाट, उन्होंने एक इंटरव्यू में कहा कि उनको इस तरीके से मेंटली टॉर्चर और हैरेस कर दिया था कि वो सुसाइड का सोच रही थी। Is this the state of women in this country? कि वो महिलाएं जो इतनी मेहनत करती हैं सिर्फ इसलिए ताकि इस देश का जो समाज का एस्पिरेशन है कि INDIA भी ओलंपिक्स में हो, INDIA को भी मेडल मिले, उस एस्पिरेशन को पूरा करने के लिए, अपनी मेहनत का फल लेने के लिए जो इतना काम कर रही हैं, आज उनको फुटपाथ पे सोना पड़ रहा है सिर्फ अपना बात मनवा लेने के लिए। और वो जो अक्यूज्ड है BRIJ BHUSHAN शरण, वो कोई मामूली आदमी नहीं है। उसके ऊपर अटेम्प्ट टू मर्डर का केस है जो उसने डिक्लेयर किया था अपने जब वो चुनाव लड़ने जा रहा था। उसके ऊपर इलीगल फायर आर्म्स रखने का केस है, उसके ऊपर बाबरी मस्जिद के डेमोलिशन में भी केस है, उसके ऊपर दाऊद इब्राहिम के जो एड्स हैं उनके उनको सपोर्ट करने का एड है। ऐसा इंसान जो ऊपर से नीचे तक क्रिमिनल केसेस में धंसा हुआ है, उस इंसान को बचाने के लिए हो रहा है ये पूरा तांडव। उस इंसान को बचाना चाहते हैं।
जब जब आपने कहा कि एफ I R दर्ज नहीं करा और हम सबको मालूम है एफ I R दर्ज नहीं हो पा रही, लेकिन उसके बाद जब ये लोग एफ I R दर्ज करने के लिए जाते हैं तो पुलिस क्या कहती है? इस पे इस पे कुछ बोलेंगे आप?
उसके बाद पुलिस क्या कहती है? उसके बाद ये होता है कि जो सात कंप्लेनेंट्स हैं उनका नाम पब्लिक डोमेन में आ जाता है। उनमें से एक माइनर है, नाबालिग है। कैसे उनका नाम पब्लिक डोमेन में आ रहा है? कॉन्फिडेंशियलिटी का कोई मतलब होता है? नेचुरल जस्टिस का कोई मतलब होता है? ये कंप्लेन करने जा रही हैं जो रेसलर्स कंप्लेन करने जा रही हैं, उनसे कह रहा है कि तुम साबित करो कि तुम झूठ क्यों नहीं बोल रही हो। कायदे से नेचुरल जस्टिस के अनुसार जिसके ऊपर कंप्लेन है उसको साबित करना होता है, उसके लॉयर को साबित करना होता है कि वो दोषी क्यों नहीं है। यहाँ पे उलट दे रही है। ये क्यों उल्टा जा रहा है? क्योंकि बी जे पी के एम पी है, सिटिंग एम पी है इसलिए, या ऐसे इंसान है जिनका पूरा दबदबा चलता है, लोग डरते हैं उनसे, अटेम्प्ट टू मर्डर का केस है इसलिए डर रहे हैं, इसीलिए उल्टा किया जा रहा है नेचुरल जस्टिस के सारे प्रिंसिपल्स को।
आप आपने सुना होगा कि सब लोग कह रहे हैं लोकतंत्र खतरे में है, विपक्षी पार्टियां भी कह रही है लोकतंत्र खतरे में। आप लगातार देख रही होंगी कि जंतर मंतर पे जवान धरने पे हैं, किसान भी लगातार धरने पे आते हैं, मजदूर धरने पे आते हैं, तो क्या कहेंगे, लोकतंत्र आपको लग रहा है कि खतरे में है?
देखिए, लोकतंत्र खतरे में है। वो सभी चीज़ें जो लोकतंत्र को लोकतंत्र लोकतंत्र बनाती हैं, उन सभी चीज़ों के ऊपर इस वक्त क्रैकडाउन हो रहा है। प्रोटेस्ट और डिसेंट का जगह नहीं है। साथ ही यहाँ पे प्रोटेस्ट कर रही हैं तो पता चल रहा है, इंटरव्यूज़ में बता रही हैं कि उनके परिवारों को ये बोला जा रहा है कि अच्छा तुम तो इस रास्ते से जाते हो, तुमको उड़ा देंगे, तुम्हारे परिवार वालों को ख़त्म कर देंगे। प्रोटेस्ट पे क्रैकडाउन है। हमारे कैंपसेज में पब्लिक एजुकेशन पे क्रैकडाउन है। इस वक्त हर एक कैंपस में फी हाइक की बात चल रही है, पब्लिक एजुकेशन पे क्रैकडाउन है। मीडिया तो पूरा का पूरा भाजपा की गोद में जाके बैठ गया है, भाजपा भाजपा के चरणों में जाके लेट गया है। क्यों ऐसा नहीं हो रहा है कि इस वक्त मीडिया इस चीज़ के बारे में बात उठा रहा है कि MODI क्यों साइलेंट है?
कुछ लोग कहते हैं कि बीजेपी को, बीजेपी के कुछ कार्यकर्ता हैं वो कहते हैं कि बीजेपी को बदनाम करने की ये साजिश है। जब हिंडनबर्ग की रिपोर्ट आई थी, जब RAHUL GANDHI ने विदेश में कैम्ब्रिज में कुछ बोला था, और जब ये पहलवान कुछ बोल रहे हैं, तो सब लोग कहते हैं ये साजिश है लोकप्रियता कम करने की, जो लो मतलब छप्पन इंच का सीना है हमारे प्रधानमंत्री को मंत्री का, उसको कम करने की कोशिश कर रही है। एक तरफ भारत विश्व पटल पे नाम रोशन कर रहा है, दूसरी तरफ ये लोग हमें बदनाम करने की कोशिश कर रहे कर रहे हैं। इस पे आप क्या, जैसे कि आपने सुना होगा सत्यपाल मलिक ने अभी हाल ही में पुलवामा को लेके बहुत सारी बातें कही हैं, इस इन सब चीज़ों पे आप क्या कहना चाहिए चाहती हैं कि बीजेपी को सच में बदनाम किया जा रहा है जिस तरीके से वो लोग बोल रहे हैं?
आ, पहली बार अच्छी बात है कि आपने वो छप्पन इंच का सीना वाली बात कही, क्योंकि छप्पन इंच का मेरा सीना है इसलिए मैं जो चाहे कर सकता हूँ। ये समझदारी जहाँ से जिसका जो जड़ है वो इसी सब चीज़ में है कि आज जाके कंप्लेनेंट्स के ऊपर ही फाइल हो रहा है। ये जो समाज है, पितृसत्तात्मक समाज, इसी समाज में इस चीज़ का ठोका जा सकता है दावा। छप्पन इंच का सीना है का क्या मतलब है? आपके पास कोई कंप्लेंट आएगी आप फाइल रजिस्टर नहीं करेंगे? हिंडनबर्ग का रिपोर्ट आया, उसमें साफ तौर पे सारे प्रूफ के साथ ये साबित हो रहा है कि ADANI का भाजपा के साथ में कैसे नेक्सस है, कैसे ADANI जैसे जैसे भाजपा का उभार होता है वैसे वैसे ADANI का उभार होता है। भाजपा पैसा देती है बांग्लादेश में, बाकी CHINA में जो इन्वेस्टमेंट्स MODI करने जाते हैं मीटिंग्स के लिए, उसके तुरंत बाद ADANI वहाँ जाते हैं और वहाँ पे सोलर पैनल्स का, श्रीलंका में, बांग्लादेश में हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर, ये सब चीज़ का पूरा डील होता है ADANI के साथ में वहाँ के फॉरेन मिनिस्ट्री से। ये हमारे देश का फॉरेन अफेयर्स का मिनिस्ट्री है या ADANI का पी आर मैनेजमेंट का सिस्टम है?
पुलवामा पे आप क्या सोचती हैं कि जिस तरीके से सत्यपाल मलिक ने जो बयान जारी किया है कि MODI जी ने कहा चुप रहो, क्या ऐसा कर सकते हैं वो? ये बहुत बड़ा इल्ज़ाम है।
देखिए, एकदम बहुत बड़ा इल्ज़ाम है। वही MODI जो इलेक्शन के वक्त त्राहिमाम कर रहे थे कि अरे वो शहीद मर गए, अगर आप उनको न्याय दिलाना चाहते हैं तो हमको वोट कीजिए। आपने मारा है, आपका पूरा मिसमैनेजमेंट आपका रिस्पॉन्सिबल है उनकी जान लेने के लिए। क्यों इतना बड़ा कॉन्वॉय जब निकलता है, क्यों उनको एयरप्लेन नहीं प्रोवाइड किया जाता है, हेलीकॉप्टर नहीं प्रोवाइड किया जाता है? क्यों इतना बड़ा कॉन्वॉय वाया रोड जाता है? जब कोई भी कॉन्वॉय आर्मी में निकलता है, मेरे फादर खुद आर्मी में है, जब कोई भी कॉन्वॉय आर्मी में निकलता है, स्पेशली इस तरीके के सेंसिटिव एरियाज़ में, वहाँ पे कॉर्डोनिंग ऑफ होता है उन एरियाज़ का जहाँ से कॉन्वॉय निकल रहा है। जैसे जैसे कॉन्वॉय आगे बढ़ता है वहाँ वहाँ पे रोड रोड्स को रोका जाता है, ब्लॉक किया जाता है पब्लिक उस सब के। क्यों नहीं हुआ ये?
ऐसा क्यों हो जाता है?
एक आखिरी सवाल, क्या लग रहा है कि लगातार ये लोग एक महीने पहले भी उनको आश्वासन दिया गया था कि हम आपके लिए कुछ करेंगे और अभी फिर ये चार पाँच दिनों से यहाँ पे सो भी यहीं पे रहे हैं, क्या लग रहा है कब तक इन लोग की मांगें पूरी होगी? जिस तरीके से आप हम लोग नज़ारा देख पा रहे हैं कि विपक्षी पार्टियां भी एकजुट हो रही हैं और सब लोग साथ में रह के लड़ाई लड़ रहे हैं, तो क्या लग रहा है कब तक ये लड़ाई जारी रहेगी और कब तक इनको जो है जीत हासिल होगी, न्याय मिलेगा?
देखिए, मैं इसमें क्या कहूँ, यहाँ पे जो रेसलर्स हैं वही अरे वहाँ वही रेसलर्स खुद कह रहे हैं कि जब तक हमें न्याय नहीं मिलेगा हम तब तक यहाँ पे बैठे रहेंगे।
हम्म हम्म
हम लोग भी तब तक इनका साथ देते रहेंगे, दिल्ली के स्टूडेंट्स, दिल्ली की महिलाएं, जब तक इन्हें न्याय नहीं मिलता है।
देख सकते हैं कि लगातार जो हैं स्टूडेंट्स, विपक्षी पार्टियां सब लोग सपोर्ट करने के लिए इन लोगों को आ रहे हैं, लेकिन तमाम लोग जो हैं बोल रहे हैं कि हमें फंसाने की कोशिश कर रहे हैं, बीजेपी पार्टी को बदनाम करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन एक सवाल जो है बहुत बड़ा सवाल उठता है कि जब देश के इतने बड़े जाने माने चेहरे को, इतनी बड़ी हस्तियों को, इतनी बड़ी जो महिलाएं जो विदेशों में हमारा डंका बजा चुकी हैं, भारत का डंका बजा रही हैं और उन, उन इनके नाम से हमारे भारत का नाम हो रहा है और उनकी ये दशा है, तो आम महिलाओं की क्या दशा होगी, आप ज़रा कल्पना करके देखिए। पूरी खबर पे आपकी क्या राय है कमेंट बॉक्स में ज़रूर दीजिए। धन्यवाद।